रेडी है
आज बनाने वाले हैं कुरकुरी और क्रंची चकली, जो हाथों से प्रेस करते ही क्रंची होकर टूट जाए।
चकली बनी है। बहुत ही कुरकुरी चकली बनी है।
देखिए इस तरीके से तो कितनी क्रंची हमारी चकली बनी है।
तो आप लोग भी इस तरह की चकली।
तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी को स्टार्ट कर दें। यहाँ पर मैं ले रही हूँ आधा ग्लास सफ़ेद उड़द का दाल। इसे हम एक वाटी में डाल देंगे। इसे हम धोकर पानी डालकर रख देंगे करीबन दो घंटे के लिए। इससे हमारा काम काफ़ी आसान हो जाएगा। तो दो घंटे के बाद देखते हैं, दाल काफ़ी अच्छी तरीके से फूक चुकी है। आप चाहें तो इस तरीके से प्रेस करके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर एक कुकर लेंगे, दाल को डाल देंगे। तो करीबन इसी ग्लास से दो ग्लास पानी डालेंगे। आपको मेज़रमेंट एक ही चीज़ का रखना है। अगर आप वाटी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वाटी से रखें, ग्लास का इस्तेमाल कर रहे हैं ग्लास से। तो अब इसे गैस पे रख के पाँच सीटी ले लेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो चलिए यहाँ पर पाँच सीटी हो गई है, ढक्कन खोल के देखते हैं। तो दाल भी काफ़ी अच्छी तरीके से पक चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। तो पानी भी परफेक्ट था, दाल पूरी तरीके से गल चुकी है। अब हम इसे स्पून की मदद से इस तरीके से इसे फेंट के ले लेंगे ताकि इसमें कोई दाल का दाना ना रहे, तभी हमारी चकली क्रंची और टेस्टी बनेगी। अगर आप स्पून से इस तरीके से प्रेस नहीं करना चाहते तो आप मिक्सर की जार में भी इसे पीस सकते हैं। तो पानी का इस्तेमाल ना करें, ये आसानी से पीस कर हो जाएगा। तो मैंने तो यहाँ स्पून से ही इसे इस तरीके से घुमा लिया है। अब इसी ग्लास से मैं चार ग्लास चावल का आटा ले रही हूँ। तो इसी ग्लास का माप मैंने रखा है, आप मेजरमेंट से बनाएं तभी हमारी चकली टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पर चार ग्लास हमने चावल का आटा ले लिया है। अब जो हमने दाल घोट के रखा था उसे एक कढ़ाई में निकाल लेंगे। अच्छी तरीके से सारे दाल को हम कढ़ाई में निकाल लेंगे, कोई भी सामान हम वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये देखिए, इसी ग्लास से मैं यहाँ पर टू एंड हाफ ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि जो कुकर में लगा हुआ दाल है वो कढ़ाई में डाल दें। तो अच्छी तरीके से कुकर को भी अच्छे से साफ करके जो लगा हुआ दाल है उसे भी हम कढ़ाई में पानी के साथ डाल देंगे। ये देखिए, यहाँ पर हमने गैस को ऑन कर दिया है और कढ़ाई रख दिया है। गैस को रखेंगे हाई फ्लेम पर और स्पून से इसे इस तरीके से चलाते रहेंगे ताकि जो इसमें गुठलियाँ हैं वो इक्वल हो जाए। तो ये देखिए, ये धीरे धीरे इक्वल हो जाएगा। यहाँ पर बॉईल होने लगा है। अब मैं यहाँ पे इस्तेमाल करूँगी नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लें।
यहाँ पर एक स्पून तीखा लाल मिर्च पाउडर, आप तीखा अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एक स्पून मैं अजवाइन का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसे क्रश करके डालें। यहीं पे एक स्पून सफ़ेद तिल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब पानी अच्छी तरीके से बॉईल होने लगा है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस को रखेंगे मीडियम फ्लेम पे। मीडियम फ्लेम पे रख के हमें इसे अच्छे से चलाते रहना है। ये देखिए इसमें एक उबाल आ जाए। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा चावल का आटा डालेंगे। हमें थोड़ा-थोड़ा चावल का आटा डालकर कंटिन्यू इस तरीके से मिक्स करते जाना है और गैस को हमें लो फ्लेम पे ही रखना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं रखना है, वरना हमारा आटा जल जाएगा। तो अच्छी तरीके से थोड़ा-थोड़ा आटा डालकर हम इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे। एक साथ आटा आप ना डालें वरना आपको मिक्स करने में परेशानी हो सकती है। आप थोड़े-थोड़े से आटे का इस्तेमाल करके अच्छी तरीके से मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए धीरे-धीरे हम इस तरीके से मिक्स करते जा रहे हैं। अब यहाँ पे सारे आटे को हमने डाल दिया है और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए धीरे-धीरे काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स हो रहा है। हमने इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। जो हमने ढाई ग्लास पानी लिया था, टू एंड हाफ ग्लास पानी, वही पानी है। तो अच्छी तरीके से ये मिक्स हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। अब हम इसे दो से तीन मिनट तक ढककर रख देंगे और गैस को स्लो ही रखेंगे। तो दो से तीन मिनट हो गया है। चलिए अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ हमने काफ़ी अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं यहाँ पे छोटी-छोटी गुठलियाँ सी हो गई है, आटे में छोटी-छोटी इस तरीके से गुठली आई है। तो ये परफेक्ट है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे छोटे स्पून से दो स्पून मैं ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। ठंडा ऑयल है, गर्म ऑयल नहीं है। आपको गर्म ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है इसमें। अब हम आटे को अच्छी तरीके से गूंद कर ले लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, जो पानी हमने पहले डाला था वही पानी है। आप परफेक्ट मेजरमेंट से बनाइए, आपकी चकली बिल्कुल ख़राब नहीं होगी और बहुत अच्छी बनेगी। आप चाहे तो वाटी या ग्लास जो भी आपके पास हो उसी चीज़ से आप माप कर बनाएं। तो यहाँ पे देखिए हमने जो पानी डाला था उसी पानी से हमने आटे को गूंदा है। इसमें एक्स्ट्रा पानी हमने बिल्कुल यूज़ नहीं किया। तो इस तरीके से गूंद कर ले लेना है, बहुत ज़्यादा कड़क नहीं, बहुत ज़्यादा नरम भी नहीं। तो यहाँ पर हम एक चकली का जार ले लेंगे।
अब इस तरीके से गोला बनाकर हम इसमें डाल देंगे। थोड़े से आटे का और इस्तेमाल करेंगे, प्रेस करके अच्छे से डाल देंगे ताकि इसमें कोई एयर ना हो। और बचे हुए आटे को हम ढककर साइड में रख देंगे। तो चलिए अब चकली बना, अब हम यहाँ पर एक प्लेट ले लेते हैं और उसमें चकली बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम मशीन को प्रेस करते जाएंगे और हाथों से गोल गोल करते जाएंगे। तो आपको जितनी बड़ी साइज़ चाहिए आप अपने हिसाब से उस साइज़ को बना सकते हैं, बड़ा छोटा जो भी आपको साइज़ पसंद हो। तो इस तरीके से गोल गोल घुमाते जाएंगे और चकली के मुंह को इस तरीके से प्रेस कर देंगे। अगर हम इसे प्रेस नहीं करेंगे तो चकली हमारे तेल में फ्राई करते समय चकली का मुंह खुल जाएगा। इसलिए जब भी हम चकली बनाएंगे तो हमें इस तरीके से हल्के हाथ से प्रेस कर देना है ताकि ये खुले नहीं। तो यहाँ हमारी पाँच से छः चकली बनाकर हो गई है। तो यहाँ हमने ऑयल गरम कर लिया था और हमने गैस को रखा है मीडियम फ्लेम पे। हमें इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल फ्राई नहीं करना है, लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें फ्राई करके लेना है, वरना हमारी चकली अंदर से कच्ची रह जाएगी, ऊपर से चकली जल जाएगी। तो हमें इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, वरना हमारी चकली क्रंची नहीं होगी। तो मीडियम फ्लेम पे हम इसे फ्राई करके ले लेंगे। ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से ये फ्राई हो चुका है।
देखिए हमारी चकली बनकर रेडी है, बिल्कुल
तो यहाँ हमारी चकली बनकर रेडी है, आप लोग देख सकते हैं काफ़ी क्रंची बनी है।
ये बनी है। देखिए तो आप लोग
चकली बनाना बहुत इजी है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
बहुत ही कुरकुरी चकली बनी है। तो आप लोग भी इस तरह की चकली को।
मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।